मदप्रदेश के रीवा के रेड क्रॉस सुसाइटी और माई प्रॉइट संगठन द्वारा 13,000 पैकेट की ववस्था कराएगी जिसमें गरीबों को 20 दिन के लिए भोजन की ववस्था बन पाएगी वहीं रीवा कलेक्टर बसंत कुर्रे ने आज रेड क्रॉस पहुच कर खान यह एक जो बैशुक आबदा को राया कोरोना की आई है पूरी दुनिया तरस्त है उससे सब्से जादा लोग बच्राइब दुकानों के अभाव में अनाज की दुकानों के अभाव में दूरदराओ से जो लोग आए हैं पैसों के अभाव में उनको खाने की बियुस्ता निवप पा रही है तो रिवा माई पराईड और यहां के सभी जो सामाजिक संगठन है रेड क्रास और समने मिलके ऐसी योजना बनाई के ऐसी भूखी लोगों के लिए कहीं भी किसी भी तरह से किसी को भूख से परिशान नहीं होना पड़े तो दस जार पैकेट की विवस्था जिसमें एक पैकेट में 20 दिन की भूजन की विवस्था है लगवग एक परिवार के लिए 20 दिन के लिए भूजन की विवस्था है उसके 500 पैकेट अभी हमारे पास आए हैं जिसका भी कलेक साब को लोकाफित किया गया है और रेट क्रास के माध्यम से उसका डिशिलोशन होना है इनके नेरियों में करा जाएगा कब से यह शहर की लगवग सब लगवग जो असला मेरी आज हैं दिहाडी मजदूर गरीब बस्ती के लोग और ऐसे लोग जो बाहर से भी आए हैं कि नहीं कानों से जान नहीं पाए हैं उनको चिन्नित किया गया है एक हमारी सरकारी एजेंस पहुंच जाए ऐसा नहीं हो कि वहीं सामान उसी व्यक्ति पास पहुंच जाए और दूसरा जरुत मंद व्यक्ति रह जाए तो यह प्रियात्न है कि लगवग सभी वो लोग जो जरुत मंद हैं उनके सामान पहुंचे